आपलं शहर आता स्मार्ट होतंय, मग तुम्ही कधी स्मार्ट होताय? स्मार्ट न्यूजचे यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करा, स्मार्ट बना. नोटिफिकेशनसाठी बेल आयकॉनवर क्लिक करा.
नमस्कार, मैं अनुजा पाटिल स्मार्ट प्लस के आज के समाचार में आपका स्वागत करती हूँ। शुरुआत में एक नजर आज की सुर्खियों पर। आतंकवादियों से लड़ते हुए शहीद हुए महाराष्ट्र के दो जवान। भारत में फिर से हंगामा करने की दाऊद इब्राहिम की योजना। यूक्रेन से भारतीयों को वापस लाने के लिए एयर इंडिया तैयार। विधायक अभय पाटिल द्वारा गांव यल्लूर में विकास कार्यों का उद्घाटन। प्रशासन की ओर से शिवजयंती समारोह। विधायक अभय पाटिल ने शाहजी महाराज समाधि के विकास को लेकर मुख्यमंत्री से की चर्चा।
रंगोली के सप्तरंगों में खुशियों के दीप चमकाए, आराधना के साथ अपनी दिवाली मनाए। कपड़ों की दुनिया में एक भरोसेमंद और गुणवत्तापूर्ण नाम आराधना। गृहलक्ष्मी की सुंदरता की पहचान है साड़ी। घर की औरत का रुबाब और संस्कृति की देन है साड़ी। इस दिवाली के सुनहरे मौके पे आराधना लेके आए हैं महिलाओं के लिए मनपसंद साड़ीज और रेडीमेड सहित बच्चों के लिए आकर्षक और मनपसंद ड्रेसेस, पुरुषों के लिए जेंट्स वेयर में shirt, T shirts, jeans, formal और भी कई प्रकार के ड्रेसेस। जल्द ही अपनी मनपसंद ड्रेस खरीदे सिर्फ आराधना में। बेलगाम के वस्त्र जगत में बहुत ही बढ़िया है आराधना। नए कपड़े पहन के दीजिए दिवाली की शुभकामना। आराधना, मारुति गली, बेलगाम।
और अब समाचार विस्तार में। जम्मू कश्मीर के शोपियां जिले में आतंकवादियों के साथ हुई झड़प में महाराष्ट्र के दो जवान रोमित तानाजी चौहान और संतोष यादव शहीद हो गए। इस बीच संघर्ष अभी जारी है और सुरक्षा बलों ने एक आतंकवादी को मार गिराया है। स्थानिक पुलिस और सुरक्षा बलों ने तलाशी अभियान भी शुरू कर दिया है। कश्मीर जोन पुलिस के अनुसार शोपियां के जैनपुरा के चेरमार्ग गांव में सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच झड़प हो गई। आतंकियों की फायरिंग में दो जवान शहीद हो गए। सुरक्षा बलों ने हमले का कड़ा जवाब दिया और कहा कि एक आतंकवादी मारा गया। रक्षा मंत्रालय के प्रवक्ताओं ने भी इस जानकारी की पुष्टि की। उन्होंने बताया कि जैनपुरा क्षेत्र के चेरमार्ग इलाके में हुई झड़प में दो जवान रोमित तानाजी चौहान और संतोष यादव मारे गए। उन्होंने कहा कि दोनों को राष्ट्रीय राइफल में तैनात किया गया था। भारत में फिर से हंगामा करने की दाऊद इब्राहिम की योजना। उन्नीस सौ तिरानवे के मुंबई बम धमाकों का मास्टरमाइंड दाऊद इब्राहिम फिर से सक्रिय हो गया है और कथित तौर पर भारत में आतंकवादी गतिविधियों को अंजाम देने की तैयारी कर रहा है।
राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने दाऊद इब्राहिम के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की है। ऐसी जानकारी इंडिया टुडे के माध्यम से सामने आई है। दाऊद इब्राहिम भारत में नरसंहार की तैयारी कर रहा है, इसके लिए उन्होंने एक स्पेशल टीम बनाई है। प्राथमिकी के अनुसार टीम भारत के प्रमुख राजनीतिक नेताओं और प्रमुख व्यावसायिकों को लक्षित करेगी। इतना ही नहीं बल्कि दाऊद इब्राहिम ने विस्फोटकों और घातक हथियारों की मदद से देश के अलग अलग हिस्से में हिंसा फैलाने की योजना बनाई है। इंडिया टुडे के मुताबिक दिल्ली और मुंबई को निशाना बनाया जाएगा। यूक्रेन से भारतीयों को वापस लाने के लिए एयर इंडिया तैयार। भारतीय सरकार रूस यूक्रेन तनाव के कारण यूक्रेन में फंसे भारतीयों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए हर स्तर पर काम कर रही है। यूक्रेन से भारतीयों को वापस लाने की प्रयास जारी है। अब एयर इंडिया आगे बढ़ी है। रूस और यूक्रेन के बीच बढ़ता तनाव इस बात का संकेत है कि युद्ध बढ़ रहा है। पिछले कुछ दिनों से तनाव बढ़ता जा रहा है। इस सिलसिले में अब भारतीय दूतावास की ओर से एक नोटिस जारी किया गया है। भारत भी वहां के हालात पर पैनी नजर रखे हुए है। अब एयर इंडिया यूक्रेन अभियान में जा रही है, इस बात की जानकारी एयर इंडिया ने ही दी है। कई भारतीय छात्र यूक्रेन में फंसे हुए हैं। इन सभी छात्रों और अन्य कारणों से यूक्रेन में भर्ती भारतीय नागरिकों के परिवार चिंतित है। सभी भारतीय फ्लाइट्स के रिलीज होने का इंतजार कर रहे हैं। अब एयर इंडिया यूक्रेन में फंसे छात्रों और नागरिकों को वापस लाने के लिए तैयार है। विधायक अभय पाटिल द्वारा यल्लूर गांव में विकास कार्यों का उद्घाटन। बेलगांव दक्षिण के विधायक अभय पाटिल ने यल्लूर गांव में तिलक सड़क की कंक्रीटिंग के लिए एक करोड़ रुपए और जल पाइप के लिए साठ लाख रुपए मंजूर किए हैं। शनिवार को इस सड़क कार्य का उद्घाटन अभय पाटिल ने किया, जिसके बारे में बोलते हुए विधायक अभय पाटिल ने कहा कि पंप हाउस के लिए पाँच करोड़ साठ लाख रुपए और पानी की आपूर्ति बनाए रखने के लिए कुआं खोदने के लिए आठ करोड़ रुपए और तालाब खोदने के लिए पंद्रह करोड़ रुपए प्रदान किए हैं। पता चला है कि यह जल सुविधा केवल दो तीन वर्षों तक सीमित न होकर लगभग तीस से पैंतीस वर्षों तक लोगों के लिए जल समस्या को रोकने के उद्देश्य से इस परियोजना को लागू किया जा रहा है। इस वक्त पंचायत अध्यक्ष सतीश पाटिल, ग्राम पंचायत सदस्य शशिकांत धुलजी, अरविंद पाटिल सहित अन्य कार्यकर्ता एवं ग्रामीण उपस्थित थे। प्रशासन की ओर से शिवजयंती समारोह। प्रशासन की ओर से हिंदवी स्वराज्य के संस्थापक छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती मनाई गई। यहाँ के छत्रपति शिवाजी उद्यान में शिवराय की मूर्ति पर अभिषेक पूजन कर उत्सव मनाया गया। इस बार गणमान्य व्यक्तियों को आमंत्रित किया गया था। शनिवार सुबह छत्रपति शिवाजी उद्यान में कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। इसके बाद प्रशासनिक कार्यक्रम संपन्न हुआ। संसद मंगला अंगड़ी, विधायक अभय पाटिल, विधायक अनिल बेनके, नगर सेवक गिरीश धोंगड़ी, संजय जाधव, नितिन जाधव और अन्य गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे। इस समय छत्रपति शिवाजी महाराज की जय जयकार कर घोषणा की गई। प्रशासन की ओर से शिव जयंती मनाते हुए गणमान्य व्यक्तियों ने सभी से छत्रपति शिवाजी महाराज के कार्यों को याद रखने की अपील की।
विधायक अभय पाटिल ने शाहजी महाराज विधायक अभय पाटिल ने शाहजी महाराज समाधि के विकास को लेकर मुख्यमंत्री से की चर्चा। कर्नाटक के दावणगिरी जिले के होदुगेरे गांव में शाहजी राजे भोसले के उपेक्षित समाधि स्थल के विकास के लिए विधायक अभय पाटिल ने मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई से बात की है। इस संदर्भ में जल्द ही काम शुरू किया जाएगा, ऐसा अभय पाटिल ने स्मार्ट न्यूज से बात करते हुए कहा। इस संबंध में इस समाधि स्थल के विकास के लिए पूर्व मुख्यमंत्री बी एस येडियुरप्पा को सूचित किया गया और अनुदान मांगा गया था। वर्ष दो हज़ार ग्यारह से बारह के दौरान यहां भ्रमण कर इस संबंध में निम्नलिखित कदम उठाए गए थे। इस समाधि स्थल के विकास कार्यों में स्थानिक विधायकों के सहयोग से परिसर के सौंदर्यीकरण और नए निर्माण की योजना तैयार की गई थी। इसमें से एक करोड़ रुपए समाज भवन के निर्माण के लिए, पचास लाख रुपए यात्री निवास के लिए और पच्चीस लाख रुपए आर्च के निर्माण के लिए दिए गए हैं। हालांकि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण द्वारा समाधि स्थल को सुरक्षित कर लिया गया था, इसलिए विकास कार्य समय पर शुरू नहीं हो सका। अब एक बार फिर कार्य तेज हो गया है। अब समय हो गया है छोटे से ब्रेक का। आप देखते रहिए smart plus.
Poddar Brothers Jewellers,
A perfect blend of traditional and modern jewelry in North Karnataka, Goa and Southern Maharashtra, serving since five generations.
exclusive gold, silver and platinum jewellery showroom.
Poddar Brothers, Poddar Sons and Grandsons.
Khade Bazar, Belgaum. Call is on zero eight three one two four zero triple five zero or five one or five two or five three. Visit us at W W W dot Poddar Jewellers dot com.
Belgaum वासियों के पसंद में उतरा Udaan bar and restaurant. Social distancing का ख्याल रखते हुए हमारा स्टाफ देता है बेहतरीन सर्विस का विश्वास। यहां है पार्टी और फंक्शन के लिए तीन आलीशान हॉल, कारपोरेट डिनर मीटिंग के लिए तीन अलग कक्ष, I P L match देखने के लिए तीन बड़े स्क्रीन की विशेष सुविधा। इसके साथ ही साफ सुथरा किचन, जहां हमारा वेल क्वालिफाइड स्टाफ देता है क्वालिटी और हाइजीनिक फूड की गारंटी।
तो फिर खाने की हो बात तो आना परिवार के साथ। Udaan bar and restaurant, Lingaraj college के पास, Belagavi. Phone zero eight three one two four three five triple seven.
Break के बाद फिर से आपका स्वागत। बेलगाम के एक कॉलेज की छात्राओं ने शुक्रवार और शनिवार को कॉलेज में हिजाब पहनकर प्रवेश किया था। उन्हें कॉलेज परिसर में प्रवेश नहीं करने दिया गया। सदाशिवनगर स्थित पैरामेडिकल साइंस कॉलेज के विजया इंस्टीट्यूशन के प्राचार्य प्रकाश पाटिल ने छात्रों को कॉलेज में शामिल होने के लिए मनाने की कोशिश की। हालांकि छात्रों ने जोर देकर कहा कि हम किसी भी कारण हिजाब नहीं हटाएंगे। किसी भी तरह की अप्रिय घटना को रोकने के लिए पुलिस ने एहतियाती बरती है। सुरक्षा की जिम्मेदारी डी सी पी रविंद्र गडादी समेत पुलिस के वरिष्ठ अधिकारी पर है। बेलगाम जिला अधिकारी एम जी हिरेमठ ने भी कॉलेज के छात्रों से बातचीत की है। प्राचार्य प्रकाश पाटिल ने बताया कि हिजाब विवाद के चलते कॉलेज को जिला के अगले आदेश तक बंद घोषित कर दिया गया है। जिले में रविवार को पल्स पोलियो अभियान चलाया जाएगा। जिला स्वास्थ्य विभाग की ओर से सत्ताईस फरवरी को राष्ट्रीय पल्स पोलियो कार्यक्रम चलाया जाएगा। इसकी पृष्ठभूमि पर जिला अधिकारी कार्यालय के सभागार में तैयारी बैठक का आयोजन किया गया। इस बैठक में जिला अधिकारी द्वारा पोलियो एवं क्षय रोग को लेकर महत्वपूर्ण निर्देश दिए गए। पोलियो टीकाकरण के लिए तेईस चल टीमों का गठन किया गया है। बैठक के दौरान जिला कलेक्टर ने कहा कि जिनकी कोविड रिपोर्ट नेगेटिव है उन्हें भी बुखार होने की संभावना है। नतीजन ऐसे नागरिकों को टी बी के लिए परीक्षण किया जाना चाहिए, ऐसा कलेक्टर ने कहा। खानाबदोश पहाड़ी और प्रवासी श्रमिकों के बच्चों सहित कोई भी बच्चा पोलियो टीकाकरण से वंचित नहीं होना चाहिए। उन्होंने इसके लिए सभी से सहयोग करने की अपील की। कनकुंबी में कोरोना योद्धाओं का सम्मान। कनकुंबी के माउली देवस्थान में कोविड योद्धाओं का समारोह आयोजित किया गया। भाजपा महिला मोर्चा की उपाध्यक्ष और खानापुर में महिला मोर्चा की प्रभारी डॉक्टर सोनाली सरनोबत और उनके सहयोगियों ने यह सम्मान किया। इस अवसर पर एक सौ पचास आशा कार्यकर्ता, आंगनवाड़ी शिक्षक, सहायिका, कुछ स्वयं सहायता समूहों और प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल कार्यकर्ताओं को सम्मानित किया गया। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के प्रमुख डॉक्टर चेतन को कोविड काल में उनके कार्यों के लिए सम्मानित किया गया। स्थानिक नेता भाजपा कार्यकर्ता मंजुनाथ चिखलकर, संजय पाटिल, बसवराज कडेमनी, नागराज कदम, दयानंद चोपड़े, अनंत गौड़ा, अर्जुन गौड़ा, ईश्वर सानिकोप, ग्राम पंचायत सदस्य और देवस्थान समिति के सदस्य मंच पर मौजूद थे। मध्यवर्ती महाराष्ट्र एकीकरण समिति का निवेदन। सरकारी बीम्स अस्पताल में इलाज के लिए आने वाले मराठी भाषिक मरीजों की असुविधा को दूर करने के लिए तुरंत कदम उठाने की मांग की गई है। मध्यवर्ती महाराष्ट्र एकीकरण समिति की ओर से इस विषय में एक निवेदन प्रादेशिक आयुक्त को दिया गया।
भारत सरकार के भाषाई अल्पसंख्यकों के आयुक्त ने राज्य सरकार और बेलगाम के जिलाधिकारी को भाषाई अल्पसंख्यकों के संरक्षण को लागू करने का निर्देश दिया था। जिलाधिकारी ने मराठी जनप्रतिनिधियों से चर्चा कर जिला स्तरीय कमेटी बनाकर समस्या के समाधान का वादा भी किया। हालांकि यह शिकायत करते हुए कि इसे अभी तक लागू नहीं किया गया है। समिति के प्रतिनिधिमंडल ने क्षेत्रीय आयुक्त को एक बयान में मांग की है कि जिला अस्पताल के सभी परिसरों में मराठी भाषा के संकेत लगाए जाए। इस मौके पर समिति के अध्यक्ष दीपक दलवी, पूर्व मेयर मालोजीराव आष्टेकर, रणजीत चव्हाण पाटिल, कोषाध्यक्ष प्रकाश मरगाले, पूर्व विधायक मनोहर किनेकर, विकास कलगटगी आदि मौजूद थे। गोवा से आने वालों के लिए अब आर टी पी सी आर की सख्ती नहीं है। तीसरी लहर की वजह से कोरोना मरीजों की संख्या में भारी इजाफा हुआ था, इसलिए महाराष्ट्र, गोवा और केरल राज्यों से कर्नाटक आने वालों के लिए R T P C R negative report जरूरी बनाई गई थी। लेकिन पिछले कुछ हफ्तों से सभी राज्यों में कोरोना मरीजों की संख्या में कमी आई है, संक्रमण के मामले भी घटे हैं, इसलिए R T P C R negative reporting की सख्ती हटाई गई है। इस संबंध में आदेश स्वास्थ्य और परिवार कल्याण विभाग के मुख्य सचिव टी के अनिल कुमार द्वारा जारी किया गया है। हेस्कॉम की ओर से उपभोक्ता न्यायालय का समापन। हेस्कॉम की ओर से उपभोक्ता शिकायतों की सुनवाई के लिए शनिवार को एक उपभोक्ता अदालत बुलाई गई। बैठक नेहरू नगर स्थित हेस्कॉम के कार्यालय में हुई। बैठक में विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की गई। विभाग के सहायक कार्यकारी अभियंता संजीव हनुमन्नावर ने भी उपभोक्ताओं की शिकायतों के निवारण की पहल की। सहायक अधिकारी पवन कुमार, मल्लप्पा बुदिगट्टी, शिवानंद मुचलंबी और अन्य सदस्यों ने ग्राहकों की शिकायतें सुनी। क्रिकेट टूर्नामेंट में गणेश स्पोर्ट्स विजेता। कुद्रेमनी में शिवराज स्पोर्ट्स क्लब और बलभीम युवक संघ सुनील माली की स्मृति में संयुक्त रूप से आयोजित village limited Kudremani premier league दो हज़ार बाईस टेनिस बॉल क्रिकेट टूर्नामेंट में गणेश स्पोर्ट्स ने रवलनाथ स्पोर्ट्स को हराकर Kudremani premier league cup cricket tournament जीता। श्रृंखला के नायक मारुति कडलगेकर सर्वश्रेष्ठ team infinity, man of the match Akash Jambotkar, सर्वश्रेष्ठ गेंदबाज लखन धामनेकर, सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज शंकर तुर्केवाड़ीकर, सर्वश्रेष्ठ क्षेत्ररक्षक संतोष पाटिल, सर्वश्रेष्ठ विकेट कीपर विजय कदम को पुरस्कार देकर सम्मानित किया। B D K sports top, Neena sports second. B D K sports foundation की team K S C A Dharwad division second division cricket tournament में शीर्ष पर रही। नीना स्पोर्ट्स दूसरे और इंडियन बॉयज आखिर में रहे। इस प्रतियोगिता में कुल बारह टीमों ने भाग लिया। सात मैच जीते, वह क्रमशः तीसरे, चौथे और पांचवें स्थान पर रहे।
भारत के लिए संकट मोचक होने के बावजूद विराट कोहली तीसरे मैच के लिए टीम से बाहर। दूसरे टी ट्वेंटी मैच में जब भारत की पारी मुश्किल में थी, विराट कोहली ने अर्धशतक लगाया और टीम ठीक हो गई। बताया जा रहा है कि विराट अच्छी फॉर्म में है, लेकिन अब यह बात सामने आई है कि विराट वेस्ट इंडीज के खिलाफ तीसरे टी ट्वेंटी मैच में नहीं खेलेंगे। बी सी सी आई ने अब विराट कोहली को लेकर एक बड़ा फैसला लिया है। ऐसे में कोहली तीसरे टी ट्वेंटी मैच में नहीं खेल पाएंगे। बी सी सी आई ने कोहली को बायो बबल ब्रेक दिया है। समझा जाता है कि बी सी सी आई ने विराट को ये ब्रेक इसलिए दिया है क्योंकि वह लंबे समय से टीम के साथ है। इसके मुताबिक विराट तीसरे टी ट्वेंटी मैच से पहले स्वदेश के लिए रवाना हो जाएंगे, इसलिए वह तीसरा टी ट्वेंटी मैच नहीं खेल पाएंगे। क्रिकबज के मुताबिक विराट कोहली श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज में नहीं खेल पाएंगे। कोहली भले ही सीरीज के लिए आराम करे, लेकिन वह टेस्ट सीरीज में खेलते नजर आएंगे। विराट कोहली अपना सौवां टेस्ट मोहाली में खेलेंगे। अगर विराट पहले टेस्ट में नहीं खेलते हैं तो उनका सौवां टेस्ट बेंगलोर में हो सकता है। तो अब कोहली अपने सौवें टेस्ट मैच में खेलते नजर आ सकते हैं। सरफराज के दोहरे शतक से मुंबई की रनों का पहाड़। युवा सरफराज खान के दो सौ पचहत्तर रनों के दोहरे शतक के दम पर इकतालीस बार की रणजी ट्रॉफी विजेता मुंबई ने सौराष्ट्र के खिलाफ रणजी ट्रॉफी मैच के दूसरे दिन सात विकेट पर पाँच सौ चवालीस रन बनाकर अपनी पारी घोषित कर दी। उन्होंने चार चौके लगाए और चार सौ एक गेंदों से सात छक्के। मुंबई के दिग्गज बल्लेबाज अजिंक्य रहाणे एक सौ उनतीस रन पर आउट हो गए, लेकिन उन्होंने भारतीय टेस्ट टीम में अपनी दावेदारी मजबूत कर ली। सरफराज और रहाणे ने चौथे विकेट के लिए दो सौ बावन रन की अहम साझेदारी की। यही वजह है कि मुंबई तीन विकेट पर तैंतालीस रन का बड़ा स्कोर बनाने में सफल रही। इसी के साथ स्मार्ट प्लस के आज के समाचार यहीं पे समाप्त हुए। धन्यवाद।